नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है। अभी तक की दो बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। पहली खबर की बात करते हैं। Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिले, उनसे मुलाकात करने पहुँचे थे और इस दौरान Madhya Pradesh में कोरोना की स्थिति, तीसरी लहर से कैसे निपट निपटा जाएगा और तमाम विषयों पर चर्चा की गई। अलग अलग मुद्दों पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पीएम मोदी से चर्चा की और सोशल मीडिया पर एक तस्वीर साझा कर उन्होंने पूरी बात बताई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करने के बाद मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने यह भी कहा कि कोरोना की वर्तमान स्थिति प्रदेश में क्या है, तीसरी लहर से कैसे निपटना है, किन रणनीति के तहत आगे काम किया जाएगा, इस पर चर्चा की गई है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मार्गदर्शन के बाद अब प्रदेश में स्थिति को सुधारने और आगे क्या काम करना है, किस तरह से काम करना है, इसको और अच्छे से किया जाएगा प्रदेश में। इसके अलावा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने यह भी बताया है कि 21 जून को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की प्रेरणा से Madhya Pradesh में वैक्सीनेशन का हम महाअभियान शुरू किया जाएगा और इसमें वह खुद सभी मंत्री, सांसद, विधायक, क्राइसिस मैनेजमेंट कमेटी, अलग अलग क्षेत्रों की प्रमुख हस्तियाँ वैक्सीनेशन महाअभियान के लिए निकलेंगे। इसके अलावा मुख्यमंत्री ने यह भी बताया है कि प्रधानमंत्री मोदी से बात कर नवंबर माह तक गरीबों को निःशुल्क राशन देने का निर्णय प्रधानमंत्री ने लिया है। सभी जरूरतमंद भाई बहनों को घर तक राशन पहुंचाया जाएगा और उसके बारे में भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से चर्चा की गई है। तो आज मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। Madhya Pradesh की कोरोना की स्थिति, तीसरी लहर से निपटारे और गरीब वर्ग को राशन देने, ऐसे तमाम मुद्दों पर वैक्सीनेशन को लेकर, महाअभियान को लेकर चर्चा की गई है। दोपहर तक की दूसरी खबर की बात करते हैं। Madhya Pradesh की जनता को कोरोना काल में ही दोहरी मार पड़ने वाली है। ये दोहरी मार इसलिए क्योंकि अब जहाँ महँगाई चरम पर है, अब एक बार फिर से बिजली के दाम में बढ़ोतरी का रास्ता साफ हो गया है। आपको बता दें कि बिजली सेवाओं की दर बढ़ाने के साथ अब Madhya Pradesh में बिजली के दामों में छह दशमलव दो पाँच प्रतिशत तक बढ़ाने का रास्ता साफ हो गया है। जबलपुर हाईकोर्ट ने वित्तीय वर्ष 2021-22 में बिजली की दर तय करने पर लगी रोक को हटा दिया है। आपको बता दें कि पहले इस याचिका पर रोक लगा हुआ था, लेकिन अब सुनवाई करने के बाद हाईकोर्ट ने इस रोक को हटा दिया है और उस याचिका को भी खारिज कर दिया है जिस पर सुनवाई के बाद बिजली की दरें तय करने पर रोक लगाई गई थी। Madhya Pradesh की तीनों बिजली कंपनियों ने जनवरी में ही नियामक आयोग में बिजली के रेट छह दशमलव दो पाँच प्रतिशत वृद्धि की याचिका दायर की थी और निर्मल लोहिया की याचिका पर रोक लगा दी गई थी हाईकोर्ट द्वारा, लेकिन अब इस रोक को हटा दिया गया है और 15 जून को हाईकोर्ट ने इस पर रोक हटा दी है। अब Madhya Pradesh राज्य विद्युत नियामक आयोग वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए टैरिफ ऑर्डर जारी करने के लिए कंपनियां स्वतंत्र हो गई हैं। Madhya Pradesh पावर मैने, मैनेजमेंट की ओर से राज्य विद्युत नियामक आयोग में छह दशमलव दो पाँच दर बढ़ाने का टैरिफ याचिका लगाई गई थी और रोक लगाई गई थी इस याचिका पर, लेकिन अब ये रोक हटा दी गई है। आपको बता दें कि अगर वर्तमान समय की बात करें तो जो बिजली की मौजूदा दरें हैं Madhya Pradesh में ज़ीरो से पचास यूनिट तक में प्रति यूनिट तीन दशमलव आठ पाँच रुपये है, पचासी पैसे है। इसके बाद अगर इक्यावन से 150 यूनिट के बीच आता है तो प्रति यूनिट चार दशमलव चार रुपये पंचानवे पैसे है प्रति यूनिट। अगर यूनिट एक सौ इक्यावन से तीन सौ के बीच आता है तो प्रति यूनिट की जो दर है, प्रति यूनिट का जो पैसा है वो छः रुपये तीस पैसे है। और अगर तीन सौ से ज़्यादा यूनिट आती है तो प्रति यूनिट छः रुपये पचास पैसा है। और अब यूनिट में अब जो दर है, बिजली की दरें हैं, उनमें छः दशमलव दो पाँच प्रतिशत की बढ़ोतरी की जाएगी, जिससे आम जनता पर एक तरफ महंगाई हर चीज़ में बढ़ रही है, वहीं दूसरी तरफ अब बिजली के दामों में भी बढ़ोतरी की संभावनाएं काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई हैं।